अब देख रहे हैं आज तक और बात अब नरेंद्र मोदी की करेंगे जो आज वडोधरा से नामंकन दाखिल करेंगे मोदी के स्वागत के लिए वडोधरा में जबरदस तयारियां चल रहीं करीब सवा नौ बजे मोदी वडोधरा जाएंगे और दो घंटे तक वहाँ रोडशो करेंगे रोडशो के लिए जीब को फूलों से सजाया गया है रोडशो के बाद मोदी कलेक्टर दफ्तर पहुँचेंगे और वहाँ से अपना नामंकन दाखिल करेंगे मोदी के नॉमिनेशन को लेकर कारकरताओं में जबरदस उत्सा है और मोदी के वहाँ पहुचने पर तमाम सुरक्षा के इंतजाम किये गए हैं सुरक्षा बंदोबस को और जादा कड़ा किया गया है चपपे चपपे पर पुलिस तैनाद की गई है जहां पर जिस रास्ते पर मोदी रोजशो करेंगे वहाँ पर खासतोर पर सुरक्षा और जादा तकली करती गई है दो तस्वीरियां के सामने पहले रोजशो करेंगे करीब दो घंटे तक ये रोजशो चल लएगा और लगभग दो किलोमेटर की यात्रा इस दौरान मोदी तै करेंगे उसके बाद नामंकन दाखिल किया जाएगा कलेक्टर दफ्तर में वहाँ पर पर्चा भरा जाएगा और हर लिहाज से वडोद्रा काफी महतपूर रहा है मोदी के लिए और यही वज़ा है कि उन्होंने इसे अपना चुनावी शेत्र चुना है लोगों का क्या कुछ कहना है मोदी का यहां से नामंकन दाखिल करने को लेकर ये सुनिए वडोद्रा के लोगों में जबरदस उस्सा चुनावी मुकाबले में आज नरेंदर मोदी की आपचारिक एंट्री हो रही है बीजेपी की तरफ से वो पीएम कैंडेट तो पहले से ही है आप वडोद्रा से अपनी उमीदवारी का परचा भी दाखिलाज कर रहे है वारणसी से उनके खड़े होने का सिर्फ एलान हुआ है परचा वहाँ बाद में भरा जाएगा लेकिट वडोद्रा का नंबर पहले आया है आईए दिखते हैं कैसी है मोदी के लिए वडोद्रा में तयारी है वडोद्रा वालों का इंतजार खत्म हुआ वारणसी के बाद मोदी परचा भरने पधा रहे है और इस आगमन की आहट अभी से सुनाई दे रही है शहर में जिस शहर को देश के प्रधान मंतरी पत के उमीद्वार ने अपना चुनाविक शेतर चुना हूँ उट सुकता तो थोड़ी बढ़ी जाती है और वडोदरा तो मोदी के लिए चुनाव भूमी से पहले कर्म भूमी रह चुका है वडोदरा के साथ मोदी की कर्म भूमी का वो कनेक्शन भी हम आपको बताएंगे शहर को अपनी चुनाव भूमी बनाने के पीछे समी करण भी बताएंगे लेकिन उससे पहले बात मोदी के परचा भरने से पहले समर्थकों के उत्साहा की मोदी भले ही परचा भरने आ जाने वाले हूँ लेकिन उनका जंडा चुनावी बिगुल बजने के साथ ही लहराना शुरू कर चुके थे समर्थक परचा भढ़ने से पहले मोदी का समर्थन करने वाले जिन चार लोगों के नाम पार्टी ने प्रस्तावित किये थे उनमें राजमाता शुभांगीनी राजगायकवाड के साथ ठेले पर चाय बेचने वाले एक शक्स का भी नाम है किरन महिडा राम जन भूमिया अंदुलन के वक्त से ही बीजे पी से जुड़े हैं लेकिन चाय के सियासी कनेक्शन ने उन्हें आधिकारिक रूप से मोदी का समर्थक बना दिया बडोदरा के हजारों चाय बेचने वालों में से ये सायोग भी हो सकता है लेकिन कारेकरताओं की नजर में ये सायोग नहीं बलकि एक बड़ा संकीत है ये चाय वाला उजरात में बरोडा के अंदर पार्टी का एक चोटा वर्कर है और हैंस उनका ये फॉर्म बनने में प्रमोटर का स्वरुप ले रहा है मोदी का चाय कनेक्शन हो या फिर विकास पुरुष की छवी की हवा वडोदरा पहुँचने से पहले ही मोदी लहर की रफ्तार साफ दिखाई दे रही है पर्चा भढ़ने से पहले भी मोदी इस लहर का दीदार करना चाहेंगे अपने चुनावी काफिले के साथ पूरी हवा देने की कोशिश करेंगे आलाकि इस काफिले में बीजेपी का कोई और बड़ा नेता नहीं होगा वैसे भी गुजरात में मोदी के सिवा दूसरा कद्दावर है भी नहीं लिहाजा वडूदरा के लिए भी मोदी ही काफिये हैं ऐसा मोदी के समर्थ को कमानना है अब ज़रा नज़र डालते हैं शेहर में एंट्री से लेकर पर्चा भरने तक मोदी के चुनावी काफिले के बारे में सुभा साढ़े नौ बजे मोदी खुले वाहन में सवार होंगे मोदी का काफिला कलेक्टर आफिस के लिए रवाना होगा सुभा ग्यारा बजे करीब दो घंटे की रैली के बाद मोदी कलेक्टर आफिस पहुचेंगे वडोदरा में चुनावी महौल बनाने के लिए मोदी के लिए ये दो घंटे नर्नायक होंगे इसलिए पौने दो किलो मीटर की दूरी दो घंटे में तैकर मोदी शहर के एहम ठिकानों परुकते हुए समर्थकों से हाथ मिलाते हुए सुरक्षा के लिए तैनात 1100 लोगों के साथ कलेक्टर आफिस अपना पर्चा भरने के लिए पहुचेंगे एहमदाबा से गोपी मनियार के साथ वशिष्ट शुकला वडोदरा आज तक